नमस्कार दोस्तों, मैं वैद्य एस के राय आपका इस चैनल पे हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ। आइए आज बात करते हैं एक ऐसे विषय में, आ, मैं वो विषय आपसे बताऊँ, आपको बता दूँ, रीढ़ की हड्डी। ये वर्षा ऋतु प्रारंभ हो रही है और इस समय मैंने देखा चैम्बर्स में रीढ़ की हड्डी से लेकर परेशानियाँ लेकर लोग बहुत आ रहे हैं। एक वेलनेस इशू है, मैं आपके हाथों में देना चाहता हूँ और इस चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ सिर्फ एक टिप्स जो आप अगर अपनाएँगे तो आप जादुई इफेक्ट आप अपने अंदर देखेंगे। आप थोड़ी देर के लिए देखिए, आपने प्रधानमंत्री मोदी जी को देखा है, बाइडन को देखा है और पुतिन को देखा है, या हमारी फिल्म एक्ट्रेस रेखा को देखा है। मैं आपसे कहने का मतलब यूँ हूँ कि आप ये देखिए कि किस तरह वो स्ट्रेट रहती हैं। फौज के किसी व्यक्ति को आपने देखा होगा, रीढ़ की हड्डी अगर ये स्ट्रेट रहे, अगर ये एकदम इसमें स्पाज्म ना रहे, लचीलापन रहे, आपकी उम्र दिखेगी नहीं। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। और इसके लिए सिर्फ इसका सॉल्यूशन है आयुर्वेद के पास, इसका सॉल्यूशन है आपके आयुर्वेद के उस वेलनेस मंत्र जो हैं उनके पास। मैं आज ये विषय क्यों अपनाया, हमारे यहाँ लोग आ रहे हैं एजिंग प्रॉब्लम से कि हमारी उम्र सर बहुत दिख रही है। मैंने उनको कहा कि आप अपनी रीढ़ की हड्डी को ठीक कीजिए, वो एस शेप है ना, उसको ठीक करिए। एल फोर एल फाइव पे पूरे बॉडी का जो वेट आता है, शरीर का जो वेट आता है, वो बहुत तंग करता है। क्यों? जब आपकी कमर की हड्डी या रीढ़ की हड्डी आपकी स्ट्रेट रहती है, वो व्यक्ति का व्यक्तित्व देखिए, वो कॉन्फिडेंस वाला रहता है। उसके अंदर आप देखिए प्रभा रहती है चेहरे पे, उसके अंदर आप देखेंगे कि रेडियंस होता है, ग्लो रहता है, उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी अच्छी दिखती है। मैंने जितने भी आपको एग्जाम्पल दिया हूँ आप उनसे मिलाइएगा। दूसरी चीज उसकी जो सबसे बड़ा इफेक्ट आता है उसके एब्डोमेन पे आता है, उसके पेट पे, उसकी पाचन शक्ति पे। जब वो स्ट्रेट रहता है तो उसकी एब्डोमिनल मसल्स उसकी बहुत अच्छी रहती हैं। उसका पोस्चर अच्छा होने की वजह से आप एक चीज देखिएगा कि पेट भी बाहर निकला हुआ नहीं दिखाई देता है। जो मैंने एग्जाम्पल दिया है इसको आप फिर से आप उससे मिलाइए, आपको चरितार्थ करेंगे करिए, आप देखेंगे कि उसकी जो इंटेस्टाइनल मूवमेंट्स होती हैं बहुत अच्छी होती है, उसकी पाचन शक्ति बहुत अच्छी होती है। उस व्यक्ति में एक कहावत है ना, long livers have good livers. आप सिर्फ अपनी पोस्चर ठीक कीजिए, आपका पाचन शक्ति ठीक हो जाएगा, आपका लिवर जो है वो बहुत बड़ा वाइटल रोल प्ले करेगा। कहने का मतलब ये है, पोस्चर ठीक कीजिए, अपनी चलने के ढंग अपना सुधारिए, आप मानसिक, शारीरिक, आध्यात्मिक तीनों रूप से कॉन्फिडेंट हो जाएंगे। अगर आप अपनी फ्लेक्सिबिलिटी ठीक कर लेंगे तो क्या फायदे होंगे? पहला चीज कि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक हो जाए। और कैसे करें, करने का जो तरीका है वो है कि स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस। अभी आप देखिए स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस में कौन सी योग का हम नाम दे रहे हैं। जब भी हम फैलाव करते हैं तो हम सांस अंदर लेते हैं और जब नजदीक लाते हैं तो सांस छोड़ते हैं। तो दोस्तों मैं ये कहना चाहता हूं, इसमें दो तीन आसन बहुत महत्वपूर्ण है जो कि आपकी फ्लेक्सिबिलिटी, एजिंग, आपके अंदर कॉन्फिडेंस लाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण कार्य करेंगे। और वो कौन सा है? एक है ताड़ासन। ताड़ासन जानते होंगे कि अंदर सांस खींचा और स्पाइन को आपने स्ट्रेट किया। दूसरा जो है सूर्य नमस्कार, सबको रोज करना चाहिए। वो बॉडी के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी लाता है। जब वो फ्लेक्सिबिलिटी आती है तो पूरी आंत सही होती है। अब जब आंत सही होगी तो आप मानसिक, शारीरिक, आध्यात्मिक रूप से सुदृढ़ होंगे। आप सोचिए कि 21 साल का लड़का जब इंटरव्यू देने जाए और स्ट्रेट रहे, उसका पोस्चर सही रहे, तो उसका इंपैक्ट बहुत अच्छा होता है। तो यही मैं छोटी सी बात इसके माध्यम से आपको कहना चाहता था कि अगर आप पोस्चर आपका सही रहता है, और पोस्चर सही कब रहेगा? जब आप अपने जीवन में अपनी दो तीन आसनों को लाएंगे। और सूर्य नमस्कार और ताड़ासन उसमें बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है जो मांसपेशियों को, मसल्स को फ्लेक्सिबिलिटी देता है और आपके अंदर मेंटल कॉन्फिडेंस देता है। एक आपको जैसे मैं कहना चाहता हूं, ये जब करेंगे तो अपने आप पेट निखारता है, पेट ही है जो चेहरे को बताता है। जैसे हृदय का काम होता है धड़कना, वो अपने मन से मंद गति से चलता रहता है, वहां हम लोग कोई रोल प्ले नहीं करते हैं। लंग्स का काम होता है सांस लेना, वहां भी हम अपना कार्य नहीं करते हैं। लेकिन जो मसल्स हैं यहां पे तो कार्य करना पड़ेगा दोस्तों। तो आइए आगे आने वाले समय में हम इसी तरह की टिप्स इस चैनल के माध्यम से आपको जरूर प्रेषित करते रहेंगे। धन्यवाद, थैंक यू.